श्री सदगुरु महाराज की जय। प्रातः स्मरणी अनंत श्री विभूषित परमाराध्य संत सदगुरु महर्षि मेँहीँ परमहंस जी महाराज का प्रवचन। गुरु कैसा होना चाहिए, इस प्रवचन का तीसरा भाग। बिना गुरु सेवा के कोई गुरु से विद्या नहीं ले सकता। अर्जुन के अतिरिक्त द्रोणाचार्य से और किसी ने अधिक विद्या नहीं ली। अर्जुन ने द्रोणाचार्य की बड़ी सेवा की थी। गुरु की सेवा करके लोग बड़े हुए हैं। छत्रपति शिवाजी गुरु समर्थ की सेवा अपने से ही करते थे। उनकी देह में तेल लगाते थे, पानी भरते थे आदि। राधा स्वामी मत में राय शालिग्राम बहादुर महोदय की सेवा आप लोग जानते ही हैं कि कैसी सेवा उन्होंने की। लेकिन गुरु होना चाहिए, गोरू नहीं। गोरू कहते हैं गाय बैल को। गुरु कैसा होना चाहिए? गुरु नाम है ज्ञान का, शिष्य सीख ले सोई, ज्ञान मर्याद जाने बिना गुरु अरु शिष्य न कोई। सतनाम के पट तरे देवे को कछु नाही, क्या ले गुरु संतोषिए हवस रही मन माही। मन दिया तिन सब दिया, मन की लार शरीर, अब देवे को कछु नहीं, यो कथी कहे कबीर। तन मन दिया तो क्या भया, निज मन दिया न जाए, कह कबीर ता दास से कैसे मन पतियाए। तन मन दिया आपना, निज मन ताके संग, कह कबीर निर्भय भया, सुन सतगुरु पर संग। फिर कहते हैं, तन मन ताको दीजिए जाके विष्या नाही, आपा सब ही डारी के राखे साहिब माही। ऐसे गुरु हो तो तन मन से सेवा क्यों न करो। तन मन और निज मन में भेद है। पानी देना और कोई स्थूल सेवा करना तन मन से सेवा है। तन मन दो और आत्ममुखी मन भी दो। जब मन अंतर्मुखी होता है तब वह निज मन कहलाता है। जो गुरु बाहरी सेवा से प्रसन्न होता है और अंतर साधन का ख्याल नहीं रखता, वह तो हरई शिष्य धन शोक न हरई, सो गुरु घोर नरक मह पड़ई। जो गुरु बाहर की भी सेवा ले और अंतर साधन भी करावे वह गुरु है। इस तरह गुरु की सेवा करो। हमारे यहाँ प्रसिद्ध है, गुरु करो जान, पानी पियो छान। यहाँ तक तीन भक्तियां हुई।
चौथी भक्ति है कपट छोड़कर ईश्वर का गुणगान करना। कपट यह है कि लोक दिखावे के लिए करता है, सो नहीं करे। संतों का संग, कथा प्रसंग, गुरु सेवा, कपट छोड़कर गुणगान करना, ये सभी क्रम से हैं। पूजा कोटि समंग स्तोत्रं स्तोत्र कोटि समंग जप है, जप कोटि समंग ध्यानंग ध्यान कोटि समोलय है। इसके बाद है पांचवी भक्ति, दृढ़ विश्वास से मंत्र जप करना। जो मंत्र गुरु बता दे, लेकिन ऐसा नहीं हो कि माला तो कर में फिरे, जीव फिरे मुख माही, मनवा तो दहो दिशि फिरे, यह तो सुमिरन नाही। सुमिरन कैसा होना चाहिए? तो कहा, तन थिर मन थिर वचन थिर, सूरत निरत थिर होए, कह कबीर इस पलक को कलप न पावे कोय। एकाग्र मन से जप करो, केवल जप संख्या पूरा करने के लिए नहीं। एकाग्र मन से कुछ देर तक जप हो तो समझो कि जप हुआ। संतों के संग से लेकर मंत्र जप तक सब में मन की एकाग्रता अत्यंत अपेक्षित है। जो अत्यंत अपेक्षित है उसको नहीं जानकर भक्ति करो तो वह भक्ति नहीं। पांच भक्ति तक लोग समझ जाते हैं। इनमें मन की एकाग्रता होती है। मन की एकाग्रता में पहाड़ पर चढ़ने की तैयारी होती है, अर्थात भीतर के सूक्ष्म मंडल में चलने की तैयारी है। ईश्वर का दर्शन कौन करेगा? आंख नहीं। गो गोचर जह लगी मन जाए, सो सब माया जानहु भाई। संतों ने साफ कह दिया है, चेतन आत्मा से दर्शन होगा। माया में चेतन आत्मा के रहने से माया का ही दर्शन होता है, इसलिए लोगों को बाहर में ईश्वर का दर्शन नहीं होता। माया को पार कर ईश्वर का दर्शन होता है। जैसे एक ही लालटेन के पांच पहलों में पांच रंग के शीशे हों और बीच में मोमबत्ती जलती हो, तो जिस रंग के शीशे होकर वह रोशनी बाहर निकलेगी वह रोशनी उसी रंग की होगी। अर्थात लाल शीशा होकर जो रोशनी बाहर निकलेगी वह लाल, और जो हरा शीशा होकर रोशनी बाहर निकलेगी वह हरी रोशनी होगी। इसी प्रकार पांचों रंग के शीशे के संबंध में समझिए, किंतु भीतर में जो मोमबत्ती जलती है उसके प्रकाश का रंग इन पांचों रंगों से भिन्न ही होता है। यद्यपि पांचों रंग के शीशों से मोमबत्ती की ही रोशनी निकलती है। इसी तरह पंच ज्ञान इंद्रियों में यद्यपि चेतन आत्मा के कारण ही ज्ञान है, फिर भी इंद्रियां माइक होने के कारण माइक वस्तु को ही ग्रहण कर सकती हैं, निर, निर्माइक को नहीं।
निर्मायिक तत्व अर्थात परमात्मा को चेतन आत्मा ही ग्रहण कर सकती है। अपनी रोशनी में अपने को रखकर ईश्वर दर्शन करो। ईश्वर क्या है? मैं कहता हूं कि दृश्य क्या है? तो जो तुम आंख से देखो वह दृश्य का रूप है, जो कान से सुनो वह शब्द है। इसी तरह जिसको तुम चेतन आत्मा से जानो वही ईश्वर है। अपने को मायिक आवरणों से छुड़ाकर अपने तई में रखने के लिए अंदर चलना है। इस मंदिर में हम लोग बैठे हैं, इससे निकलने के लिए पहले मंदिर ही मंदिर चलना होगा। इसी तरह इस शरीर से निकलने के लिए शरीर के अंदर अंदर चलना होगा। शरीर चार हैं, अस्थूल, सूक्ष्म, कारण और महाकारण। इन चारों जड़ आवरणों को पार करो, ईश्वर दर्शन होगा। बाहर में कितना भी दर्शन करो, ईश्वर दर्शन नहीं होगा। जैसे जहाँ दूध है वहाँ मक्खन, उसी तरह जहाँ मन है वहाँ चेतन। इसीलिए संत तुलसी साहब ने कहा है, सत सुरति समझी सिहार साधो, निरखी नित नयनन रहो, धुनी धधक और धीर गंभीर मुरली, मरम मन मार्ग गहो। मन को समेटो, मन को कैसे समेटोगे? प्रथम भक्ति से पांचवी भक्ति तक मन समेटने को कहा। मन जिधर से सिमटता है उसके विपरीत ओर को जाता है। बिछावन फैला हुआ है, उसको समेटो तो ऊपर को उठ जाएगा। यह प्राकृतिक नियम है कि किसी पदार्थ को जिस ओर से समेटो उसकी गति उसके विपरीत ओर को हो जाती है। पांच भक्ति से जितना समेट हुआ और भी समेटने के लिए क्या करो? छठ दम शील विरति बहु कर्मा, निरत निरंतर सज्जन धर्मा। अर्थात इंद्रियों को रोकने का स्वभाव बनाना, बहुत से कर्मों को करने से विरक्त होना और सदा सज्जनों के धर्म में लगा रहना छठी भक्ति है। झूठ, चोरी, नशा, हिंसा और व्यभिचार, इन पंच पापों में बरतना सज्जनों के धर्म में बरतना नहीं है। पंच पापों से बचकर बरतना सज्जनों का धर्म है। दम इंद्रिय निग्रह, इंद्रियों को काबू में रखने का स्वभाव वाला बनना दमशील होना है। इंद्रियों को काबू में कैसे करोगे? लोग कहते हैं कि विषयों की ओर से मन को विचार से हटाओ, ऐसा भी होता है, लेकिन विचार अस्थिर नहीं रहता, बुद्धि अस्थिर नहीं रहती है, इसलिए आदमी डिग जाता है। इसको छोड़ते भी नहीं बनता है। विचार भी रखो और देखो कि विषयों में इंद्रियां कैसे जाती है। इंद्रियों के घाटों में मन की धारा रहती है। जब इंद्रियां विषयों को ग्रहण करती हैं इसके लिए जागृत और स्वप्न की अवस्था प्रत्यक्ष प्रमाण है। मन की धारों को समेटो। मन को समेटने का साधन करने से और विचार द्वारा मन को रोकने से सूक्ष्मता में गति होगी। मन का इतना सिमटाव हो कि एक बिंदु हो जाए, एक बिंदुता में पूर्ण सिमटाव होता है। इसीलिए बीजाक्षरम परम बिंदु नादम नादं तस्योपरि स्थितम सशब्दं चाक्षरे छीने निशब्दं परम पदम ध्यान बिंदु उपनिषद। वह बिंदु क्या है? तेजो बिंदु परम ध्यानम विश्वात्म हृदय असंस्थितम तेजो बिंदु उपनिषद। अक्षर का बीज क्या है? ओ, आ, ए, बी व अलिफ, बे। कुछ लिखोगे तो पहले पेंसिल जहां रखेंगे एक चिन्ह होगा, उसको बिंदु कहते हैं। लेकिन यह परम बिंदु नहीं, परम बिंदु के लिए दूसरे पेंसिल की जरूरत होती है। वह पेंसिल है दृष्टि की। आपसे हम तक और हमसे आप तक दृष्टि आती जाती है, लेकिन उस धार को देख नहीं सकते हैं। द्रोणाचार्य ने एक बार अपने शिष्यों कौरवों और पांडवों की परीक्षा ली। उन्होंने एक काठ का पक्षी बनवाकर वृक्ष पर रखवा दिया और एक एक करके अपने सब शिष्यों को तीर से उसका निशाना करने कहा। आचार्य के पूछने पर किसी ने कहा, मैं वृक्ष डालियों एवं पत्तों सहित पक्षी को देखता हूँ। तो किसी ने कहा, मैं डालियों और पत्तों सहित पक्षी को देखता हूँ। इस प्रकार किसी से भी उस पक्षी का ठीक ठीक निशाना नहीं हुआ। अंत में अर्जुन से पूछने पर उसने कहा, मैं केवल पक्षी देख रहा हूँ। अर्जुन परीक्षा में उत्तीर्ण हुआ। एक संत ने कहा, उलटी देखो घट में ज्योति पसार। इसी को दृष्टि योग, शांभवी मुद्रा और वैष्णवी मुद्रा कहते हैं। इसका अमा प्रतिपदा और पूर्णिमा दृष्टि से साधन किया जाता है। आंख बंद कर देखना आमा दृष्टि है, आधी आंख खोल कर देखना प्रतिपदा दृष्टि है और पूरी आंख खोल कर देखना पूर्णिमा दृष्टि है। प्रतिपदा और पूर्णिमा दृष्टि में आंख में रोग भी हो सकता है, अमा दृष्टि में कोई रोग नहीं। सुतीक्ष्ण मुनि और शमिक मुनि की कथा को पढ़िए, ये सब आंख बंद करके ध्यान करते थे। भगवान बुद्ध की ध्यान अवस्थित प्रतिमा को देखिए, वे भी आंख बंद कर ही ध्यान करते दिखाई पड़ते हैं। कबीर साहब ने कहा है, बंद कर दृष्टि को फेरी अंदर करे, घट का पाट गुरुदेव खोले, तथा नयनों की करी कोठरी पुतली पलंग बिछाए, पलकों की चिकडारी के पिय को लिया रिहाय। यह सुगम साधन है। दृष्टि योग से एक बिंदुता होती है, एक बिंदुता से पूर्ण सिमटा होता है और तब प्रत्यक्ष होता है, उल्टी देखो घट में ज्योति पसार। और बाबा बाबा नानक ने कहा, अंतरी ज्योति भई गुरु साखी चीने राम कर्मा।
यह जो साधन करता है, इंद्रियां काबू में आती है, एक बिंदुता होती है, केंद्र में केंद्रित होता है। वहां का रस साधक को बाह्य विषय रस से विशेष मनोहारी हो जाता है, बाह्य विषय रस कम हो जाता है। इसी तरह दमशील होना होता है। इंद्रियों को विचार से भी रोको और साधन भी करो, केवल विचार से गिर भी सकता है। विषय से छूटा तो क्या हुआ, निर्विषय की ओर हुआ। श्री राम ने कहा था, यही तन कर फल विषय न भाई, स्वर्ग स्वल्प अंत दुखदाई। परमात्मा निर्विषय है, उससे जुटा। यह संबंध ईश्वर भक्ति से है। उसके बाद सातवीं भक्ति में मनोनिग्रह का साधन है। कोई कहे कि दम के साधन में भी तो मन का साधन होता है, लेकिन वहां दोनों के साधन संग संग होते हैं। सातवीं भक्ति में केवल मन का साधन होता है, क्योंकि मन के साधन के बिना रिद्धि सिद्धि के प्रेरण में मन पड़ सकता है। रिद्धि सिद्धि प्रेरई बहु भाई, बुद्धि ही लोभ दिखावई आई। होई बुद्धि जो परम सयाणी, तिन तब चितव तिन तन चितव न अनहित जानी। इसलिए मनोनिग्रह का साधन है। कैसे होगा? न नाद सदृशो लय है। गुरु से इसका यत्न जानो। अंधकार के शब्द में स्वाद नहीं है, प्रकाश मंडल के शब्द को पकड़ो, तब जो शब्द मिलता है उसमें बहुत स्वाद है। उस शब्द को पकड़कर आगे बढ़ो। तुलसी साहब ने कहा है, सहस कमल दल पार में मन बुद्धि हिराना हो, प्राण पुरुष आगे चले सोई करत बखाना हो। वह शब्द कहाँ से आया है? ईश्वर से सृष्टि हुई है। शब्द ईश्वर से है, बिना कंप से सृष्टि नहीं हो सकती। आदि सृष्टि में आदि कंप हुआ, कंप शब्दमय होता है और शब्द कंपमय होता है। जो कोई आदि शब्द को पकड़ता है तो पर सत ही कंचन भया, छूटा बंधन मोह, ऐसा हो जाएगा। शब्द में अपने उद्गम स्थान पर खींचने का गुण है, इसलिए वह शब्द ईश्वर तक पहुंचाता है। वह शब्द वर्णात्मक नहीं है, ध्वन्यात्मक है। अघोषम अव्यंजनम अश्वरं च अतालुकंठोष मनासिकम च अरेफ जातंग ओभ्योष्ट वर्जितंग यक्षरंग न छड़ते कदाचित। अमृतनाद उपनिषद। शब्द शब्द भव अंतरा, वो तो शब्द विदेह, जिभ्या पर आवे नहीं, निरखी परखी करी देह। संत कबीर साहब। जो लाभ हो उसी में संतोष करना और जो स्वप्न में भी दूसरे के दोष को न देखना आठवीं भक्ति है। नवीं भक्ति सबसे सीधा और अकपट रहना और हृदय में न हर्ष और न दीनता लाकर मेरा राम भरोसा रखना है।
ऊपर वर्णित सात भक्तियों में पूर्णता पाने पर ये आठवीं और नौवीं दोनों भक्तियां आप ही आप सध जाती हैं। यह संतों का मार्ग है। इस पर चलो, सत्संग करो, गुरु खोजो और भजन करो तो कृतार्थ हो जाओगे। एक जन्म में नहीं तो कई जन्मों में। यह बीज ऐसा है कि मुक्ति दिलाकर ही छोड़ेगा। भक्ति बीज विनशय नहीं, आए पड़े जो चोल, कंचन जो विष्टा पड़े, घटे न ताको मोल। भक्ति बीज पलटे नहीं, जो जुग जाए अनंत, ऊंच नीच घर जन्म ले, तौ संत को संत। भगवान श्री कृष्ण ने भी कहा है कि योग का आरंभ का नाश नहीं होता। साधक पुण्यकर्ता पुरुषों को मिलने वाले स्वर्ग आदि लोकों को पाकर और वहां बहुत वर्षों तक निवास करके पवित्र श्रीमान लोगों के घर में जन्म लेता है अथवा बुद्धिमान योगियों के ही कुल में जन्म पाता है। इस प्रकार प्राप्त हुए जन्म में वह पूर्व के बुद्धि संस्कार को पाता है और उससे अधिक योग सिद्धि पाने का प्रयत्न करता है। प्रयत्न पूर्वक उद्योग करते करते पापों से शुद्ध होता हुआ अनेक जन्मों के अनंतर सिद्धि पाकर उत्तम गति पा लेता है। जैसे चुंबक से लोहा खींच जाता है और उसमें लग जाता है, परंतु चुंबक से लोहे को कोई छुड़ा भी सकता है, लेकिन जो भक्त उस आदि शब्द से पकड़ा जाएगा उसको कोई वज्र भी नहीं छुड़ा सकता। आज तक जितने प्रकार के बम बनते हैं कोई भी नहीं छुड़ा सकता। कोई कहते हैं कि नौ भक्ति में से एक भी कर लो तो तो ईश्वर के अतिशय प्यारे बन जाओगे। मैं कहता हूं कि एक भक्ति वाला अतिशय प्रिय है तो नवों प्रकार की भक्ति जो करेगा उसके लिए नौ बार अतिशय जोर कर देखो, वह कितना प्यारा होगा। भक्त को तो भक्ति करने में न्योछावर हो जाना चाहिए। तुम कुछ भक्ति करना चाहो और कुछ नहीं तो कैसे भक्त हो? तुम कायर हो। तुमको पुरुषार्थी बनकर सभी भक्ति करनी चाहिए। नवों प्रकार की भक्ति सिलसिले के साथ है, नवो भक्ति करो। परम पूज्य गुरुदेव का यह प्रवचन मुरादाबाद स्थित श्री संत मत सत्संग मंदिर कानून गोयान मोहल्ले में दिनांक बारह चार उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी को अपराह्नकालीन सत्संग में हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।